तो हेलो भाई लोग, welcome back to my channel. मेरा नाम है राजीव यादव और आज हम लोग dji के कुछ नए प्रोडक्ट्स के बारे में बात करने वाले हैं जो कि अभी तक लॉन्च नहीं हुए हैं, होने वाले हैं। तो इसमें अभी तक मैं लीक्स ही बताऊंगा, क्या उनकी इन्फॉर्मेशन, क्या स्पेसिफिकेशंस लीक हुई हैं, क्या सुनने में क्या पता चल रहा है। तो उनके दो प्रोडक्ट्स हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग है और जिनके बारे में काफ़ी ज़्यादा बात हो रही है। लेकिन सबसे पहले उसमें आ जाती है dji की O4 unit, जो कि सक्सेसर है हमारे dji की O3 unit के कंपैरिजन में। एक फ़ोटो भी आप यहाँ पे देख सकते हो dji के O4 unit की। तो इस फोटो में देख के जो सबसे पहला इंप्रेशन देखने को हमें मिलता है भाई ये है कि इसका जो कैमरा है वो काफ़ी ज़्यादा बल्कि है, मतलब काफ़ी ज़्यादा सही में। आप VTX से कंपेयर करके देख लो ना, VTX एक पल को छोटा लग रहा है लेकिन कैमरा बड़ा है। ये काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग सी चीज़ है, लेकिन ठीक है। और अगर मैं इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ ना, तो इसमें चार ही मेन चीज़ें हैं। सबसे पहला तो इसके कैमरा की बात कर लेते हैं। इसमें आपको one by one point three inch का सेंसर देखने को मिलता है एज़ कंपेयर टू जो हमें DJI O3 में एक one by one point seven inch का सेंसर मिलता था। यानी पहले के कंपैरिजन में dji का क्या क्लेम है, dji का तो नहीं है, वैसे र्यूमर्स हैं और होनी भी चाहिए सच्ची, कि इसमें आपको बेटर लो लाइट परफॉर्मेंस मिलती है जो कि DJI O3 में नहीं मिलती थी। और सही भी यार, लो लाइट परफॉर्मेंस तो चाहिए आपको। अंधेरे में जाने के बाद DJI O3 बिल्कुल भी अच्छा परफॉर्म नहीं करता था, जिसके लिए कंपटीशन में वॉक्सनेल का मून लाइट आया था। अब dji ने भी उसको कंपटीशन देने के लिए O4 unit launch कर दिया है। फिर उसके बाद अगर दूसरी बात करें तो इसमें जो VTX है उसके माउंटिंग होल्स, इसमें आपको अब ट्वेंटी बाई ट्वेंटी के साथ में twenty five point twenty five के भी एम एम के माउंटिंग होल्स मिलेंगे। यानी जो वर्सेटैलिटी होती है वो थोड़ी ईजी हो जाती है। अब आप ईजिली कहीं पे भी किसी भी तरीके से आप इस VTX को स्टैक कर सकते हो आराम से। उसके बाद अगर बात करें हम एंटीनास की, तो जो DJI O3 unit थी उसमें आपको एक सिंगल एंटीना देखने को मिलता था, थे उसमें डुअली आईपैक्स के कनेक्टर्स मिलते थे एंड I think वो था भी डुअल एंटीना, लेकिन आपको सिंगल शेप में मिलता था। बट अब इनको अलग अलग कर दिया गया है, एकदम प्रॉपर आपको डुअल एंटीनाज मिलते हैं, जिससे बताया गया कि आपको थोड़ी बेटर पेनिट्रेशन और रेंज भी मिलेगी। और अगर उसके बाद हम बात करें जो लास्ट चीज़ है वो है इसके VTX में आपको हीट सिंक एक मिलती है। As compare to DJI O3 unit इसमें आपको बेटर हीट डिसिपेशन आपको मिलेगी, यानी आपका जो VTX है वो इतनी जल्दी हीट नहीं होने वाला, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो ऑल इन ऑल अगर देखा जाए तो DJI O4 unit काफ़ी ज़्यादा बेटर है DJI O3 unit के कंपैरिजन में। तो चीज़ें तो काफ़ी बेटर हुई हैं, चलो अच्छी बात है। अब जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और ज़रूरी भी है भाई, क्योंकि अगला जो इनका प्रोडक्ट है वो है उनके goggles, DJI के N3 goggles. अब आपको भी पता है यार DJI के जितने भी goggles है चालीस से लेकर साठ हज़ार कुछ के मिलते हैं इंडिया में, and which is not good यार। काफ़ी ज़्यादा अगर बजट के मामले में देखा जाए ना तो सही नहीं है, आ, इतनी तो जेब आपको ढीली करनी पड़ती है इतने महंगे goggles. बट जो DJI के N3 goggles है ये इनके बजट goggles होने वाले हैं। अभी तक इनकी प्राइसिंग क्लियर नहीं हुई क्या होने वाली क्या नहीं होगी, बट स्टिल जितना भी देखा जा रहा है इन goggles की प्राइसिंग टू फिफ्टी डॉलर्स या टू सेवेंटी डॉलर्स कुछ के बीच में होगी।
तो वही है, अगर आप इंडिया में एक्सपेक्ट कर सकते हो इन goggles को कि ये पच्चीस सत्ताईस हज़ार कुछ के आने वाले हैं विच इज़ ग्रेट यार। अगर dji की बात करें डी आपको dji के goggles मिल रहे हैं, वो भी इतने कम प्राइसिंग में तो सही है, कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। अब ज़रा बात कर लेते हैं इनके स्पेसिफिकेशंस की तो इन goggles में आपको डुअल स्क्रीन्स नहीं मिलेंगी। जितने भी dji के आप goggles देखते हो उसमें डुअल लेंस होते हैं, अलग अलग लेंस पे अलग अलग स्क्रीन्स काम कर रही होती है। एक काफ़ी ज़्यादा इमर्सिव आपको एक फीड मिलता है उसमें। बट जो ये वाले n3 goggles हैं, इनमें आपको एक सिंगल स्क्रीन मिलेगी, जो कि बेटर तो होने वाली है कंपैरिजन में। आपको यार एच डी क्वालिटी मिल रही है एनालॉग के कंपैरिजन में, बट स्टिल मुझे नहीं लगता कि कोई भी प्रॉब्लम है। आपको वॉक्सनेल की टाइप के ही सेम वही फीचर्स मिल रहे हैं, बट कुछ चीज़ें अलग भी हैं, वो भी आपको बता देता हूँ पहले। सबसे पहली बात तो इसमें एक बिल्ट इन बैटरी है, वेरी गुड, अच्छी बात है, होनी भी थी वैसे तो, कोई अलग चीज़ नहीं है। बट इसकी जो बैटरी है वो शायद पीछे की साइड आपको प्रोवाइड होने वाली है। तो जब आप इन goggles को पहनोगे तो ये goggles बहुत ही ज़्यादा हैवी फील नहीं होंगे आपकी आंखों के साइड में, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और जितना मैंने एक चीज़ नोटिस करी, एक रिव्यूज़ पढ़े जितने भी अभी तक, जितने भी ये इनकी बातें बाहर आ रही हैं निकल के, कि जो ये goggles हैं इनमें अगर आप स्पेक्स पहनते हो, चश्मे पहनते हो, तो आप इन goggles को आराम से पहन सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली आपको, which is a very good thing. और इसकी कंपैटिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है लोगों के बीच में, तो वेरी गुड है। और उसके बाद इसमें आपको एक 3.5 इंच की स्क्रीन मिलने वाली है, 1080 पिक्सल्स की, वो भी। सो 1080 पिक्सल्स वो तो होना ही था यार, ऑफकोर्स की बात है। DJI O4 unit इतनी अच्छी क्वालिटी है जो आपको प्रोवाइड करेगा। हाँ वही चीज़ इसी के कंपैरिजन में एक बात और मैं बता देता हूँ कि जो n3 goggles हैं dji के, वो कंपैटिबल होने वाले हैं हमारे dji के O4 unit से, which is the best thing. सबसे पहली बात तो मुझे लगा नहीं था कि जो dji के O4 unit इनकी काफ़ी प्रीमियम चीज़ आने वाली है, वो DJI n3 goggles के साथ में कंपैटिबल होगी या नहीं। बट भाई बजट goggles और बजट air unit, सही सुना, air unit भी आई थिंक बजट में ही आने वाली है। दो वर्जन में शायद लॉन्च होगी, या तो लाइट और जो भी प्रो इनके वर्जन्स में जो भी नाम ही रखेंगे उस टाइप में लॉन्च करेंगे। बट अगर आपको थोड़ा सा आपका बजट टाइट है तो आप लाइट लाइट वर्जन प्रेफर कर सकते हो, और अगर आपको थोड़े और फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशन चाहिए तो आप आई थिंक प्रो यूनिट खरीद सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कंपैटिबिलिटी फिर भी रहेगी। और ऑल इन ऑल अगर देखा जाए तो dji के जो n3 goggles हैं ये डायरेक्ट कंपटीशन दे रहे हैं वॉक्सनेल के goggles एल को, एल को। अब I don't know कि इन्होंने पहले से प्लानिंग कर रखी थी कि भाई dji के n3 goggles निकालने हैं, क्या करने हैं, या फिर जब वॉक्सनेल का goggles आए, goggles एल, उसके कंपटीशन में इन्होंने बाद में देख के इन goggles को निकाला है। जो भी है हमारे लिए तो, हम तो कंज्यूमर्स हैं, हमारे लिए तो बहुत ही बढ़िया हो रहा है। और ऐसे ही यार जो हमारी हॉबी है उसमें नए नए इनोवेशंस होने चाहिए बजट के मामले में भी। कम से कम हमें बजट में अच्छी अच्छी चीज़ें और अच्छे फीचर्स तो मिल ही रहे हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो यार अभी तक तो इतनी हमें जानकारी मिली है जितनी मैंने आपको बताई है। बाकी जैसे ही goggles लॉन्च होते हैं, air unit लॉन्च होती है, आपको सारी अपडेट मैं इसी चैनल पर कर दूंगा। और कुछ नहीं करना आपको, बस इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। And thank you very much for watching this video.